जय हिंद साथियों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं साथियों कि क्लास टेंथ के मॉडल क्वेश्चनों के सभी मॉडल क्वेश्चनों का आंसर, ठीक है। आपका सब्जेक्ट गणित है, जिसमें आपका कुल मिलाकर चालीस प्रश्न मिलेंगे, जिसमें चालीस पूर्णांक होंगे और इसमें आपका डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। और हाँ दोस्तों, इसमें किसी भी प्रकार का कोई नेगेटिव मार्क्स नहीं रहने वाला है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन को देखते हैं कि क्या कहा गया है। 140 को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में लिखा जा सकता है। 140 इसका क्या हो जाएगा, 70 बार में जाएगा, ये आपका 35 बार में, और ये 5 से चला जाएगा 7 बार में, यानी कि इसका आंसर होने वाला है two into two into five into seven, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड में देखने को मिल रहा है, यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी के लिए एच सी एफ गुना एल सी एम बराबर क्या होगा। हम जानते हैं कि H C F into L C M बराबर होता है दोनों संख्याओं का प्रोडक्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा C will be the correct answer of question second. And question number third क्या कह रहा है कि 45 और 60, 160 का एच सी एफ क्या होगा। 45 और 60 का एच सी एफ कितना होगा हमारा, 5 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड का ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फाइव इंटू नाइन लिख सकते हैं फोर्टी फाइव को, और फाइव इंटू थर्टी टू लिख सकते हैं, यानी कि जो दोनों में हमारा कॉमन हो वही हमारा एच सी एफ हो जाता है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है कि दो धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी दिए रहने पर यदि अद्वितीय पूर्ण संख्या क्यू तथा आर है विद्यमान है तो निम्न में से कौन सा कथन ट्रू हो जाएगा। तो ये हमारा कौन ऑप्शन नंबर बी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। A equal to B Q plus R, ये यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम होता है, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। यदि बहुपद x square minus nine x plus a के शून्यकों का गुणनफल दिया हुआ है, यानी कि अल्फा डॉट बीटा बराबर क्या होता है हमारा सी अपॉन ए, इधर एट दिया हुआ है तो ए का वैल्यू यहाँ एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है वन है, तो हो जाएगा क्या वन, और ऊपर में अपने से हम एट रख देंगे तो ये सेटिस्फाइड हो जाएगा। अतः हमारा आंसर जो है वो करेक्ट आंसर डी होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहा गया है कि अल्फा कोमा बीटा बहुपद इतना x square plus two x plus one equal plus एक शून्यक है, शून्यक है, अल्फा बीटा इसका जीरो दिया हुआ है, तो one upon alpha plus one upon beta का मान क्या होगा, तो यहाँ से हमारा आंसर बी हो जाएगा करेक्ट। एक्स का वैल्यू निकल जाएगा, अल्फा का माइनस वन और बीटा का भी जो वैल्यू निकलेगा वो हमारा निकलेगा माइनस वन, तो इसको पुट कर देंगे इसमें one upon minus one plus one upon minus one, तो यहाँ से हमारा आ जाएगा माइनस टू, जो कि हमारा ऑप्शन बी में देखने को मिल रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन जी हाँ दोस्तों, ये हमारा क्लास टेंथ का बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है जो हमारे एक्सरसाइज टू पॉइंट वन में दिया गया है। तो इसमें जनरली हमें कुछ देखना नहीं रहता है, सिर्फ देखना रहता है कि ये एक्स ग्राफ को कितने डॉट पे प्रतिच्छेद करता है, इंटरसेक्ट करता है। तो ये काउंट कर लेना है, यहाँ से हमें काउंट करना है वन टू थ्री फोर, यानी कि इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, ये क्या है कि तीनों कंडीशन हमारा बराबर दिया हुआ है, A one upon A two बराबर B one upon B two equal to C one upon C two. तो जब ऐसा कंडीशन दिया रहे तो ये हमारा हो जाएगा अनेक हल, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, थ्री एक्स if Rekha lines x plus two के इक्वल टू टू और two x plus five y equal to one के समान समांतर है, जीरो है, समांतर है, तो के का मान क्या होगा, के का मान यहाँ से पंद्रह बटा चार होगा, करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, के के किस मान के लिए ये समीकरण असंगत है, तो ये के का मान हमारा सिक्सटीन के लिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसमें हमारा वैल्यू हो जाएगा क्या, एक्स इक्वल टू, यहाँ पुट कर देते हैं एक्स इक्वल टू टू और y equal to minus two, तो ये हमारे बिल्कुल टू टू जा पुट करके देख लेते हैं कि कौन, कौन सा ऑप्शन सही होगा। फाइव टू टेन हो गया है और टू टू जा सेटिस्फाइड कौन सा क्वेश्चन करेगा यहाँ पे, कौन सा value x equal to three रखते हैं तो कितना हो जा रहा है हमारा पंद्रह और ये जीरो जी नहीं, x equal to one y equal to जी बिल्कुल हमारे करेक्ट आंसर हो जाएगा x equal to option number A इसका करेक्ट हो जाएगा five into one, five into one plus three into minus one ten, sorry guys इसका answer number option number B हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देख लेते हैं टू हो जाएगा और यहाँ से थ्री इंटू माइनस टू, तो टेन में माइनस सिक्स घटेगा तो फोर आएगा, बिल्कुल सेटिस्फाइड कर रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देख लेते हैं, यदि x equal to ए और y इक्वल टू बी समीकरण x minus y equal to और x plus y equal to four का हल है। चलिए यहाँ ऑप्शन से खेल जाते हैं दोस्तों, देखते हैं कि थ्री और वन को पुट करके देखते हैं, three plus one equal to हमारा फोर होता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, यानी कि ये करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन ट्वेल्व का। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का देखते हैं, रेखाएँ समी रेखिक समीकरण five x plus two y equal to sixteen एवं seven x minus four y equal to के लिए क्रमशः कौन सा हल सही है। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो ऑप्शन हो जाएगा हमारा थ्री टू जो सिक्सटीन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा द्विघात समीकरण है, ये ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बोल रहा है कि द्विघात समीकरण समान मूल कौन से होते हैं जब डी इक्वल टू जीरो होता है। और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या कहा गया है कि इसका विविध कर ज्ञात करें, तो इसका विविध कर जो हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो है इसका क्या हो जाएगा, इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा जीरो, विविध कर निकलेगा तो जीरो हो जाएगा। और ये क्वेश्चन नंबर एटीन इसका आंसर हमारा होने वाला, इसका आंसर हमारा हो जाएगा one upon three, one upon three, बिल्कुल करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन द्विघात समीकरण इतना के लिए के का मान क्या होगा, तो के का जो वैल्यू निकालना है हमको, के का मान चार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है कि इतने का मूल ज्ञात करें, इसका मूल हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन ट्वेंटी वन में हमारा ए वन पहला पद दिया हुआ है थ्री और दूसरा पद दिया हुआ वन, तो डी निकालना है three minus one equal to two, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा थ्री और two. Question number twenty two कह रहा है ए पी का कौन सा पद शून्य होगा, तो आठवां पद इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये फॉर्मूला लगाएंगे हमारा इससे आंसर आ जाएगा डी। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को देखते हैं, इसमें कितना पद है, तो इसमें कुल मिलाकर थर्टी फोर टर्म रहने वाला है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर क्या कह रहा है, छः से विभाजित चालीस धन पूर्णांक का योग, छः से पहला अंक छः है जो विभाज्य होगा और चालीस धन पूर्णांक यानी कि छः चौका चौबीस, दो सौ चाल चालीस, इसमें कितना पूर्णांकों का योग ज्ञात करना है ना, तो हमें एक फॉर्मूला हो जाएगा एन अपॉन टू ए और ए प्लस एल, यानी कि इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी सी बिल्कुल करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कह रहा है सभी त्रिभुज समरूप होते हैं, कौन से, समबाहु त्रिभुज सभी समरूप होते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी सिक्स, इसका आंसर हो जाएगा हमारा टू पॉइंट फोर, बिल्कुल ये थेल्स थ्योरम लगा देंगे, A D upon D B बराबर ए ई अपॉन ए सी, इसको हल कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा टू पॉइंट फोर, बिल्कुल करेक्ट आंसर है जो कि हमारा ऑप्शन सी में दिया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं कि यदि एक त्रिभुज के दो कोण एक अन्य त्रिभुज के दो कोण के बराबर है तो क्या हो जाएगा हमारा ए ए, तो त्रिभुज दिया हुआ है जिसमें एक कोण ये कोण, पहले त्रिभुज का दो कोण दूसरे त्रिभुज का दो कोण के बराबर है, तो ऑप्शन नंबर हमारा सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं कि निम्न में से कौन त्रिभुज की समरूपता कसौटी नहीं है, तो हमारा ये त्रिभुज की समरूपता कसौटी नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं, दो समरूप त्रिभुज, दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात बराबर, तो ये, ये, ये त्रिभुज निश्चित रूप से होंगे, क्या होंगे, समबाहु त्रिभुज, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसका कौन सी समकोण है, तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य होगा, तो ये ऑप्शन हमारा सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और question number thirty one, A B C में ए बी सात पच्चीस ए सी और बी सी चौबीस दिया, तो बी का मान क्या होगा, ये राइट एंगल ट्रायंगल का ऑप्शन ट्वेंटी थर्टी वन का ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। थर्टी टू कह रहा है कि किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उससे कितने बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, तो केवल और केवल एक बिंदु पे। देखिए यहाँ पे आपका एक बिंदु पे क्या करता है दोस्तों, इसको इंटरसेक्ट करता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए कट हो जाएगा। क्वेश्चन थर्टी थ्री क्या कह रहा है, एक बिंदु P से वृत्त की स्पर्श रेखा की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर और P की दूरी केंद्र से सत्रह सेंटीमीटर है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, सत्रह का स्क्वायर माइनस पंद्रह का स्क्वायर रूट अंडर कर देंगे तो two eighty, two eighty nine minus two two five इसका आ जाएगा फोर्टी नाइन, यानी कि option sorry sixty four, sixty four यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर इसका आंसर हमारा बी हो जाएगा, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव क्या कह रहा है, किसी वृत्त की स्पर्श रेखा वह रेखा है जो वृत्त को केवल और केवल एक बिंदु पे क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है, यानी कि ऑप्शन थर्टी फाइव का ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन थर्टी सिक्स क्या कह रहा है कि थीटा 120 डिग्री दिया हुआ है केंद्रीय कोण और साथ में त्रिज्या वाले त्रिज्यखंड क्षेत्र पर क्या होगा, तो ये हमारा ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि थीटा दिया हुआ है 120, थीटा का वैल्यू चलिए सॉल्व कर दिखाते हैं, एक सौ बीस बटा कितना हो जाता है, थीटा बटा तीन सौ साठ degree into pi square, pi का वैल्यू बाईस बटा सात रखते हैं और आर का वैल्यू सेवन का स्क्वायर यानी कि फोर्टी नाइन, यहाँ से आ जाएगा आपका सेवन और ये बारह तिया छत्तीस और तीन सॉरी सात दूनी चौदह यानी कि एक सौ चौवन बटा तीन, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल B will be the correct answer of question thirty six. Moving ahead question number thirty seven, एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होगा जबकि परिधि इतना दिया होता है, यहाँ से टू पाई आर से जो है हमारा आर का वैल्यू निकल जाएगा सेवन बाई टू बिल्कुल, और यहाँ चतुर्थांश का क्षेत्रफल one by four pi square होता है, इसमें पुट करेंगे तो हमारा आंसर जो है आएगा क्वेश्चन नंबर ए बिल्कुल ऑप्शन थर्टी सेवन का करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखते हैं, अर्धवृत्त पर बना कोण क्या होता है, ये बिल्कुल समकोण होता है, राइट एंगल ट्रायंगल। <clears throat> साथियों चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या कह रहा है, यदि सात में त्रिज्या वाले एक वृत्त के लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बारह सेंटीमीटर है तो दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, पाई आर स्क्वायर यानी कि पाई आर स्क्वायर में लघु घटा देंगे तो दीर्घ निकल जाएगा हमारा, तो बाईस बटा सात और यहाँ पे आर कितना दिया हुआ है सात, उनचास हो जाएगा, सेवन सेवन जब फोर्टी सेवेंटी नाइन, एक सौ चौवन में बारह घटा देंगे तो आएगा एक सौ बयालीस, जो कि हमारा ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है, यानी कि क्वेश्चन थर्टी नाइन का ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं इस सेशन का। फोर्टी नंबर क्वेश्चन कहा गया इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए, केंद्र पर साठ डिग्री कौन दिया हुआ तो साठ बट्टा तीन सौ साठ हो जाएगा और यहाँ पे आपका पाई आर इक्कीस दिया हुआ है तो ये कट जाएगा छः बार में, सात दिया, सॉरी थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, चाप की लंबाई ज्ञात करना है ना, तो हो जाएगा थीटा बटा एक सौ अस्सी हो जाएगा और पाई आर इक्कीस, छः तीन अठारह, तीन सती इक्कीस, सात, यानी कि बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा सी हो जाएगा। और हाँ दोस्तों, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे, पसंद आया हो, तो हमारे वीडियो को लाइक, लाइक करना और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब भी कर दें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत। तब तक के लिए बाय दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।